नमस्ते विद्यर्थी मित्रों आज मैं सब्तसी संकुल में आपका हर्दिक स्वागत करती हूं आज की हमारी हिंदी की क्लास में हम कक्सा 6 में घदिय यानिके पाठ आठ राजा का हिस्सा यह पठे गे तो यह एक कहानी पाठ है उनका जो घदिय प्रकार है वो कौन सा है तो कहानी है इस कहानी में एक प्रजा वाक्सलिय राजा का वरणन है आ कहानी नी अंदर प्रजा प्रेमी जे राजा छे ए राजानों वरणन करवामा अभियू छे राजा प्रजा की कठीनायों में हमेशा उसकी मदद के लिए तत्पर रहते है राजा जे छे ए राजा पोतानी प्रजानी जे कठी जे मुस्किलियों छे ए मुस्किलियों में हमेशा मदद करवा माटे तत्पर होई छे राजा भोज बड़े प्रजा वास्तलिय थे राजा जे भोज राजा हता एक केवा हता खूब प्रजा प्रेमी हता वे स्वयम राजयम एक घूम घूम कर प्रजा की कठीने आयों को देख खा करते थे अने ते तेओ जाते राजयमा फरी फरी ने प्रजानी जे तकलीफों छे ए तकलीफों ने जोता अने ते यथा संभाड दूर करी करता धता एक दिन राजया अपनी रानी के साथ रथ पर सवार होकर राजय का ब्रह्मन कर रहे थे अने एक दिवस राजया पोता नी रानी साथे रथ मा बेसी ने राजयमा फरी रहिया हता वे राजधानी से बहुत दूर निकल गए ते वो राजधानी थी खूब दूर निकड़ी गया उन्होंने देखा कि एक खेत में एक किसान हल जोत रहा मगर उसके हल में एक ही बेल है दूसरे बेल के स्थान पर उसकी स्त्री हल खीच रही थी ते राजा ये जोयू के एक खेतर नी अंदर एक खेडूत हड चलावी रही हो हतो परन्तु ते हड मा एक बड़द जहतो अने वीजा बड़द नी जग्याय तेमनी पत्नी ने हड खेची रही हती राजा भोज ने रत को रोका और किसान के पास जा कर कहा अने राजा भोज ये पोतानों जे रत चे ए रत ने सुँ करियो रोकियो अने खेडूत नी पासे जईने ते कहियो भले आदमी तुम यह क्या अत्याचार कर रहे हो अने सु प्रश्ण करे छे के भला मानस तु आख के वो अत्याचार करी रही हो छे भला कहीं स्त्री को भी हल में जोता जाता है अरे क्या इस त्रीने सु हडमा जोताती हसे एम राजा कोने एक किसानने प्रश्ण करे छे विद्धे थिमित्रों आगर जो चीत्रमा जो यू ना तम्हें राजा इने पूझे छे अवे जो मेरा एक बेल मर गया है दूसरा बेल खरीदने के लिए मेरे पास धन नहीं है अने एक किसान जे छे किसान राजाने सु उत्तरा पे छे, के मारो एक बड़द छे, ते मरी गयों छे, अने भी जो बड़द खरीजवा माटे मारे पासे पैसा न थी अगर खेत न जोटा, तो मैं खाऊंगा क्या? कहकर किसान पुनह अपने कारिया में लग गया अने पचिक किसान सु कहे छे, जे खेडूत छे ते सु कहे छे, के जो हुँ खेतर माँ, खेडवा माँ न आवू, तो हुँ खाई सु एम कही ने खेडूत फरीथी पोताना कारिया मा लागे जाई, छे, पोताना काम मा लागे जाई ये कौन छे एने खबरजने हती के ए राजा छे अवे जो राजा ने कहा अरे भाई जेरा तो न तो अने राजा सुन कहे छे राजा कहे छे अरे भाई जेरा सांब्डवो तो राजा ने कहा जो कहा कहना है मेरे साथ चलती चलते कहो मेरा काम क्यो रोकते हो किसान ने कहा अने किसान सुन कहे छे राजा ने कि तमारे जे कईपन केऊ होई ये मारी साथे चालता चालता कहो महरू काम सा माटे रोको छो, अटका वो छो एम कौन कहे छे, खेडूत कहे छे अवे आगर जोई ये विद्धा थी मित्रो राजा बोज उसके साथ साथ चलने लगे राजा बोज सुकरवा लागया एनी साथे साथे चालवा लागया अपने काम के प्रती किसान की लगन देखकर राजा बोज बहुत प्रभावित हुए वह बोले अने पोता ना कारिय प्रती खेडूत नी जे लागनी जोईने राजा बोज खूब प्रशन थाई गया अने तेमने कहिऊ इस प्रकार भले आदमी इस प्रकार तो तुम्हारी पत्नी ठक जाएगे और ठकावट ही वजह से कोई दूसरा कारिय भी नहीं कर सकेगे अने शू कहे छे के आप्रकारे तो भला मानस आरी ते तो तारी जे पत्नी छे ए पत्नी ठाकी जसे अने ठाकने कारणे कोई वीजू कारिय वीजू कामपण नहीं करी सके किसान बोला तो फिर तुम्हे बताओ मैं क्या करों किसान सु कहे छे खेडूत के तो पछितमेज कहो हूँ सु करो राजा ने कहा तुम बेरे साथ चलो मैं अपना एक बेल तुम्हें दे दोंगा अने राजा सु कहे छे, राजा कहे छे के तुम्हारी साथे चाल अने हूँ तने मारो जोई एक बड़द छे ते आपी दव मगर इतनी देर मुझे काम रोपना पड़ेगा, तुम्ही बेल ला दो, किसान बोला अने किसान सु कहे छे, कि तुम हूँ तमारी साथे बड़द लेवा माटे आओ, तो एटल समय मारे मारो काम रोपूँ पड़ से एना करता तमेज मने ते बेल अडले के बड़द यहां आपी जाओ, किसान कहे छे, अच्छा ऐसा करो तुम अपनी पत्नी को रथ के पास भेज दो, वहां मेरी पत्नी से बेल ले आएगे अने सु कहे छे, के सारो, तो पच्छी, राजा सु कहे छे, के सारो ते उखरो के तारी जे पत्नी छे, इने मारा रथ पासे मोकलो, और मारी पत्नी साथे जाईने ते बड़द लई आवसे तब तक मैं तुम्हारे हल मैं जोट तूँगा राजा ने कहाने पचिसु कहे छे कि त्यासुदी हूं तारो जे हल छे एमा जोटीस और हल चलावीस त्यासुदी तारी पत्नी ज्यासुदी ए बढ़त लईने नहे आवे त्यासुदी अच्छा ऐसा करो किशान इस बात पर राजी हो गया अने किशान ठीक त्यारे एम कर लेके राजी थाई गया राजा बोज हल में जूट गए और किशान की पत्नी रथ के पास चल गई अने तू तारी पत्नी ने रथनी पासे मोकली दे मारी पत्नी पासे थी बढ़त ले आवसे इम कहिऊ राजाय अने त्यां सुधी थारा बढ़त मा नू जोटाई जैस राजाय कहिऊ खेडूत आ वात माते मानी गया अने राजा बोज हड मा जोटाई गया अने खेडूत नी पत्नी रथ पासे जई ने रत पासे जवा माटे चाले गई अन्हें तिने राणी ने बधी बात कही किसन इस बात पर राजी हो गए और किसन की पत्नी रत के पास चले गए उसने राणी को सारी बात बता दे राणी ने पूरी बात सुनकर कहा तुम्हारा बेल तो कमज़र होगा यहां हमारे बेल खासाथ नहीं दे सकेगा अने सु कहे छे ए किसान नी जे पत्नी छे ए पत्नी नी बद्धी वात ए राणी सांबडे छे अने पची रानिसु कहाँ चे के तारोजी बढ़द छे ते निर्बढ थाई गयो हसे ते अमारा बढ़द नी साथे नहीं चाली सके माटे तु बनने बढ़द लई जा किसान की पत्नी दोनों बेल लेकर खेत पर पहुची किसान बहुत प्रसन हुआ राजा बोज ने कहा अगर कभी कोई दिक्कत हो तो मेरे पास आना कहकर राजा बोज ने उसे अपना परीचाई दिया और किसान बहुत सर्मिंदा हुआ अने किसान नी जे पत्नी छे ए अने राजा नी पत्नी रानी पासे जाई छे अने बनने बेल लेकर बढ़द लई आवे छे अने बनने बढ़द ने जोई ने एक किसान खूब खूस थाई जाई छे अने राजा भोज ने छे ते किसान ने कहे छे के ताने विजा क्यारे कोई टकलिफ होई तो मारी पासे आवजे एम कही ने राजा भोज पोतानों परी छेई खेडूत ने आपे छे तो खेडूत खूब सर्माई जाए छे तो विद्याथी मित्रो आपणे आईया सुधी पाठ जोयो छे हवे तमारे अपणे अधूरो पाठ छे तो आगण्णों पाठ आपणे विजा लेचर मा जोय सुँँ त्यां सुधी विद्य धिमित्रो आ पाठिनों तमारे अभ्यास करवानों छे अने इना किडलक प्रस्णों छे प्रस्णों तमारे पाक्की नोटबुक नी अंदल लखवाना छे त्यां सुधी जै हिंड जै भारत अस्तु